परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ, उसकी स्तुति करता हूँ, उसकी महिमा करता हूँ कि आज के दिन हम उसकी उपस्थिति में हम आ पाए, इसलिए मैं प्रभु का धन्यवाद करता हूँ। और आइए हम परमेश्वर के वचन से कुछ बातें जो प्रभु ने मुझे समझाया है, मैं चाहता हूँ कि मैं ये वचन को मैं आप लोगों से बांटूँ और आप लोगों को समझाऊँ, और इस वचन के द्वारा परमेश्वर हमारे जीवन में अनुग्रह करे, हमारे जीवन में आशीषित करे। आइए हम एक छोटी सी प्रार्थना करें, उसके बाद हम परमेश्वर के जीवित वचन पे हम जाएँगे। आइए हम दुआ करें। प्यारे खुदावंद, मैं आपको धन्यवाद करता हूँ, मैं आपकी स्तुति, आपकी महिमा करता हूँ प्रभु जी। आज के दिन के लिए मैं आपके सामने अपने आप को देता हूँ, इस वचन को देता हूँ प्रभु जी। इस वचन से सीखने समय, पढ़ने समय, समझने समय हमें बुद्धि, हमें ज्ञान दीजिएगा। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। मेरे प्रियो, पहला पतरस उसका दूसरा अध्याय और उसका अगर हम पहला और उसका दूसरा वचन हम पढ़ते हैं तो वहाँ इस प्रकार से लिखा है, इसलिए सब प्रकार का बैरभाव और छल और कपट और डहा और निंदा को दूर करके नए जन्मे हुए बच्चों के समान निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो, ताकि उसके द्वारा उद्धार पाने के लिए बढ़ते जाओ। जब इस वचन को हम देखते हैं, सही रीति से जब इस वचन को हम समझते हैं, तो वहाँ परमेश्वर इस वचन के द्वारा कह रहा है कि कुछ, कुछ बातों को त्यागने के लिए कह रहा है और कुछ बातों को परमेश्वर ग्रहण करने के लिए कह रहा है। और जिस बातों को परमेश्वर ग्रहण करने के लिए कह रहा है, और वो है निर्मल आत्मिक दूध के बारे में, और जिसे परमेश्वर तिरस्कार करने के लिए या जिससे परमेश्वर दूर होने के लिए कह रहा है, और वो है बैरभाव, छल, कपट, डाहा और निंदा। हालेलुया। इस वचन के द्वारा मैं आपको यही मैं समझाना चाहता हूँ कि मसीही ज़िंदगी में, विश्वासी ज़िंदगी में कुछ बातें हैं जो हमें उससे दूर होना है और कुछ बातें हैं जिसमें मुझे और आपको उसके करीब आना है। जिस चीज़ से हमें दूर होना है, अगर हम उसके करीब रहेंगे तो हम उसके करीब नहीं रह पाएँगे जिसका योजना परमेश्वर ने हमारे और आपके जीवन में किया है। लेकिन अगर हम उसके करीब रहेंगे जो परमेश्वर की योजना के तहत है, तो हम उससे ज़रूर दूर हो सकते हैं जो हमारे लिए कोई मायने नहीं रखता। अर्थात सांसारिक चीज़ों से दूर होना है और परमेश्वर के आत्मिक निर्मल जो दूध जिसके बारे में बाइबल इस जगह पे जिक्र करता है, हम उसमें आगे बढ़ना है। देखिए, जब इसका दो वचन पढ़ते हैं, यहाँ ऐसा लिखा गया है, नए जन्मे हुए बच्चों के समान निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो ताकि उसके द्वारा उद्धार पाने के लिए बढ़ते जाओ। मैं यहाँ पे ये बात मैं बताना चाहता हूँ, यहाँ पे परमेश्वर का वचन कहता है निर्मल आत्मिक दूध।
ये निर्मल आत्मिक दूध और कुछ नहीं, ये परमेश्वर के वचन को दर्शाता है। जिस तरह से एक नए बच्चे को शारीरिक तौर से मजबूती पाने के लिए, शारीरिक तौर पे और वृद्धि होने के लिए, शरीर में ताकत और शक्ति और बल प्राप्त होने के लिए उनको उनके माँ का दूध जैसा बहुत ज़रूर, ज़रूरत होता है, वैसे ही मेरे प्रियो विश्वासीगण जो प्रभु यीशु मसीह के नाम से नया जन्म पाते हैं, उनके लिए आत्मिक दूध अर्थात परमेश्वर का जीवित वचन उतना ही ज़रूरत, ज़रूरी है जितना एक नए बच्चे को उसके माँ का दूध। और हम जब परमेश्वर के वचन को लेते हैं अपने आत्मिक पौष्टिक आहार के लिए, अपने आत्मिक जीवन की वृद्धि के लिए, अपने आत्मिक जीवन के और भी मजबूती के लिए, तो ये वचन हमें और हमारे जीवन में परमेश्वर के लिए उन कामों को करता है जो यहाँ पे बाइबल कहता है। उसके आखिरी लाइन में जो लिखा गया है, इस पे बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। और वहाँ लिखा गया है, लिखा ऐसा, ताकि उसके द्वारा उद्धार पाने के लिए बढ़ते जाओ। तो अगर उद्धार हमारे जीवन में है तो यहाँ परमेश्वर का वचन कहता है उद्धार पाने के लिए बढ़ते जाओ, उद्धार के लिए बढ़ते रहना है। तो उद्धार के लिए बढ़ते रहने का अर्थ ये होता है, फिर जो आज हम और आप उद्धार पाए हैं, फिर वो उद्धार क्या है? क्यों परमेश्वर का वचन कहता है कि मुझे और आपको उद्धार पाने के लिए बढ़ते रहना है? क्योंकि हम जब परमेश्वर को अपना, आ, उद्धारकर्ता के रूप में जब हम विश्वास करते हैं, हम उद्धार पाते हैं, पापों से उद्धार पाते हैं, बुरे बुरे चीज़ों से उद्धार पाते हैं, संसार की उन गंदगी से या उन गंदी बातों से हम उद्धार पाते हैं, और हमारा परमेश्वर उनका एकलौता पुत्र यीशु मसीह के लहू के द्वारा हमें एक नया जीवन दिया जाता है। लेकिन यही उद्धार को जब लोग पाते हैं, जब बपतिस्मा लेते हैं, लोग बहुत आनंदित हो जाते हैं, लोग बहुत खुश हो जाते हैं। लोग उस पहले उद्धार को लेकर इतने आनंदित होते हैं कि वो उस आनंद में हर रविवार वे कलीसिया में आते हैं, हर प्रार्थनाओं में, हर सभाओं में उनका सहभागिता होता है और हर मीटिंग्स में वे लोग आते हैं। लेकिन वे मसीही, वे विश्वासी ये चीज़ को भूल जाते हैं कि बाइबल के अनुसार एक विश्वासी के जीवन में तीन प्रकार का उद्धार होता है और उसे ऐसा कहा जाता है कि हम उद्धार पाएँ, और दूसरा होता है हम उद्धार पा रहे हैं, और तीसरा है उद्धार पाएँगे, जिसे थियोलॉजिकल टर्म्स में ऐसा कहा जाता है जस्टिफिकेशन, सैंटिफिकेशन एंड ग्लोरिफिकेशन।
लेकिन जब पहला उद्धार किसी विश्वासी को जब प्राप्त होता है, वे बहुत आनंदित हो जाते हैं, बहुत मगन रहते हैं। लेकिन वो मगनता, वो आनंदितता उसके जीवन में कुछ पल के लिए होता है, कुछ सालों के लिए होता है, कुछ महीनों के लिए होता है, फिर वो फिर से वो शिथिल अवस्था में चला जाता है। क्यों मालूम है? क्योंकि परमेश्वर का वचन जो निर्मल आत्मिक दूध है, जिसके खाने से या जिसके पीने से आत्मिक बढ़ोतरी होता है, आत्मिक मजबूती आता है, वे विश्वासी उनसे दूर हो जाता है। वे कलीसिया में तो आते हैं, वे प्रचार तो सुनते हैं, वे प्रभु के लिए दौड़ते तो हैं, लेकिन परमेश्वर के इस निर्मल आत्मिक दूध की लालसा उनके जीवन में कम हो जाता है। और जब वचन की लालसा किसी के जीवन में कम हो जाता है, वो व्यक्ति उद्धार में आगे नहीं बढ़ पाएगा, क्योंकि उद्धार में आगे बढ़ाने के लिए परमेश्वर का वचन का होना बहुत और बहुत ज़रूरी है। इसलिए प्रभु का वचन कहता है कि निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो, ताकि इस दूध के द्वारा, अर्थात इस पवित्र वचन के द्वारा जब तुम उसे ऐसा लेना शुरू कर दोगे जैसा एक नया बच्चा अपने माँ के दूध को पीता है हर दिन, वैसे ही जब तुम भी परमेश्वर के वचन को अपने जीवन में वैसा ही लेना शुरू कर दोगे तो यही वचन तुम्हारे जीवन में पहले उद्धार से दूसरे उद्धार में ले जाएगा, जिसे सैंटिफिकेशन कहा जाता है कि उद्धार पा रहे हैं, पल पल, घंटा, हर साल, हर मिनट हम उद्धार पा रहे हैं। और इस हर मिनट, हर पल उद्धार पाने के लिए हमें और आपको सामर्थ्य देता है परमेश्वर का वचन। इसलिए प्रभु का वचन कहता है उद्धार पाने के लिए बढ़ते जाओ। मेरे प्रियो, मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, पहले उद्धार से भी आखिरी उद्धार बहुत खुशी, खुशी का होगा, बहुत आनंदमय होगा, बहुत, अ, उत्सव से भरा होगा। इसलिए पहले उद्धार में केवल हम थम ना जाएं, हम दूसरे उद्धार में प्रवेश करें। हर दिन हम उद्धार पाएं, लेकिन हर दिन हम कैसे उद्धार पाएं? परमेश्वर के वचनों को सुन के, पढ़कर, अपने कदम में ले आने के द्वारा, अपने सोच में ले आने के द्वारा, अपने हाथों की क्रियाओं में ले आने के द्वारा हम अपने ज़िंदगी को परमेश्वर के उस मकसद के अधीन उद्धार में हम आगे बढ़ा सकते हैं। और उसके बाद प्रभु कहता है जब हम उद्धार में हम आगे बढ़ते रहेंगे, ज़रूर एक दिन मेरा परमेश्वर का जो वायदा है ये आकाश में तूरी फूका जाएगा और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और मेरा और आपका परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह हमारा दुल्हा बनकर जब आएगा, हमें जब इस दुनिया से ले जाएगा, वो होता है तीसरा उद्धार।
तो ये एक यात्रा है, पहले उद्धार से लेकर आखिरी उद्धार तक। लेकिन इस पहले उद्धार से आखिरी उद्धार में जाने के लिए एक चीज का होना बहुत ज़रूरी है, और वो है निर्मल आत्मिक दूध, अर्थात परमेश्वर का जीवित वचन। देखिए, मैं एक बात आपके, आपके सामने, आपके बीच में मैं रखना चाहता हूँ। परमेश्वर का वचन में लिखा गया है, यूहन्ना रचित सुसमाचार जब हम पढ़ते हैं उसका तीसरे अध्याय में, वहाँ पर एक व्यक्ति है जो रात के समय प्रभु यीशु मसीह के पास आता है और जिसका नाम है निकुदेमुस। जब निकुदेमुस प्रभु के पास आता है, और वो कौन था? वो फरीसी था, वो यहूदियों का सरदार था, उसको काफी अनुभव है परमेश्वर के बारे में, परमेश्वर के वचन का काफी ज्ञान है, क्योंकि वो यहूदियों को सिखाया करता था, वो यहूदियों में सरदार था या यहूदियों का सरदार था। और वो व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह से जब रात के समय मिलने के लिए आया, तब परमेश्वर यीशु मसीह उसे एक बात कहता है, उसे कहता है कि जब तक कोई व्यक्ति, कोई मनुष्य नए सिरे से जन्म ना ले, वे स्वर्गीय राज को देख नहीं सकता। फिर थोड़ा जब वो वचन को जब हम आगे पढ़ते हैं, उसमें यीशु मसीह निकुदेमुस से कह देता है कि हे निकुदेमुस, जब तक कोई मनुष्य जल और आत्मा में ना जन्मे, वो परमेश्वर के राज में प्रवेश नहीं कर पाएगा। तो यहाँ ये एक निकुदेमुस को यीशु मसीह क्या समझाना चाह रहा है? यह निकुदेमुस को यीशु मसीह क्या बताना चाह रहा है, जो यहूदियों का सरदार है, जो फरीसी है, जिसके पास काफ़ी, अ, पुराने नियम के ज्ञान है, परमेश्वर के वचनों को वे जानते हैं, वो यहोवा कौन है वो जानता है, अब्राहम कौन है वो जानता है, याकूब कौन है वो जानता है। और इतने अनुभवी व्यक्ति से यीशु मसीह कहता है कि तुम्हारा जो अनुभव है वो सही है, लेकिन तुम्हें एक नए अनुभव में आना पड़ेगा, क्योंकि अगर नया अनुभव नहीं है तो मैं और आप स्वर्ग देश या स्वर्ग सिय्योन नहीं जा सकते। और नया अनुभव प्रभु ये बताता है निकुदेमुस से क्या, कि जब तक मनुष्य जल और आत्मा में ना जन्मे, वे परमेश्वर के राज्य में नहीं जा सकता, अर्थात स्वर्ग सिय्योन नहीं जा सकता। मैं आपसे बातें इसलिए मैं कहना चाहता हूं, क्यों प्रभु निकुदेमुस से कहता है जल और आत्मा। ये जल किसको दर्शाता है? ये जल परमेश्वर के वचन को दर्शाता है, और जो आत्मा है वो परमेश्वर का पवित्र आत्मा है। मैं आपको बताऊं, हर एक विश्वासी उद्धार पाने के बाद बहुत खुश हो जाता है, बहुत आनंदित हो जाता है कि मैं मसीह बन गया, मैं पहले गंदगी में था, परमेश्वर ने मुझे वहाँ से छुटकारा देकर मुझे नया जीवन दिया। पहले मैं नशाओं में था, प्रभु ने मुझसे, मुझे वहाँ से हटाकर मुझे एक नया जीवन दिया। देखो मैं उद्धार पा गया, देखो मैं मसीही बन गया, देखो मैं चर्च जा रहा हूँ, देखो मैं प्रभु के साथ मिल रहा हूँ, देखो मैं अब मसीही संगति में रहता हूँ और हम बहुत खुश हो जाते हैं। लेकिन इस खुशी में कहीं ना कहीं हमारा आत्मिक जीवन शिथिल अवस्था में चला जाता है और इसका कारण ये है कि हम परमेश्वर के वचन से दूर हो जाते हैं। हम परमेश्वर के वचनों को पालन नहीं करते हैं, हम रीति रिवाजों को पालन करते हैं। हम कलीसिया के बनाए हुए उन, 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 अ, रीति रिवाजों का हम पालन करते हैं, उन नियमों का हम पालन करते हैं, इसके बजाय कि हमें परमेश्वर के वचनों का पालन करना है। क्यों? क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर यीशु मसीह कहता है, पह-, जो पहला पतरस उसका दूसरा अध्याय में जब हम पढ़ते हैं कि निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो, परमेश्वर की वचन की लालसा करो, प्रभु के वचनों को लो और प्रभु के वचन के अनुसार चलो। प्रभु का वचन जो कहता है उसके अनुसार आगे बढ़ो और देखो यही वचन तुमको उद्धार पाने के लिए बढ़ाते रहेगा। कौन सा उद्धार? आखिरी उद्धार, जब उस तूरी का शब्द हमारे कानों पे आएगा और हम इस दुनिया को, इस धरती को, इस ज़मीन को अलविदा करेंगे और अपने स्वर्ग सिय्योन, अपने परमेश्वर के पास हम पहुंचाए जाएँगे। इसलिए मेरा यीशु इस दुनिया में आया था कि हम लोगों को इस दुनिया से लेकर अपने देश में प्रभु प्रवेश करवाए। लेकिन इस दुनिया के भीड़ में, इस दुनिया के मोहमाया में, इस दुनिया के, अ, हर एक चकाचौंध में कहीं ना कहीं मसीही विश्वासी के अंदर से परमेश्वर का वचन हट रहा है। मेरे प्रियो, परमेश्वर के वचन में चले, प्रभु के वचन के लिए दौड़े, प्रभु के वचनों को सुने और उसके अनुसार चलना शुरू करें, प्रभु के वचन को अपने जीवन में अपनाएँ, प्रभु के वचन के अनुसार अपने ज़िंदगी को स्थापित करें, अपने परिवार को सिखाएँ, अपने बच्चों को सिखाएँ, क्योंकि यही पवित्र वचन मुझे और आपको उस स्वर्ग देश ले जाएगा। हम उद्धार पाएँ, हम कलीसिया में जुड़ गए, हम प्रभु के लोगों के साथ मिलते हैं, इससे भी बहुत ज़्यादा खुशी की बात ये होगा कि हम परमेश्वर के भवन में या प्रभु के सिंहासन के सामने खड़े हैं उसके नीच प्रजा के रूप में, और हमें प्रभु उस स्वर्ग देश का वारिस बनाएगा, वो मुकुट पहनाएगा, वो आशीषों से परमेश्वर भरेगा। अपने उद्धार के बारे में सोचिएगा, अपने ज़िंदगी के उद्धार के बारे में सोचिएगा कि जिस उद्धार को मैंने पाकर सब विश्वासियों के सामने में मैंने पानी का बपतिस्मा लिया है, उस दिन मैंने काफ़ी खुशी मनाया था, उस दिन काफ़ी मैंने प्रभु की उपस्थिति में बहुत मैं आनंदित था, मैं बहुत मगन था कि मैं आज प्रभु यीशु मसीह के नाम से, पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से मैं बपतिस्मा ले रहा हूँ। देखो मेरा जीवन बदल गया, देखो मेरा स्वभाव बदल गया, देखो मेरा सोच बदल गया। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसी को लेते हुए हमें आगे बढ़ना है उद्धार एक दिन पे होने वाली चीज़ें नहीं है। उद्धार एक ऐसा यात्रा है जो यात्रा खत्म होगा उस स्वर्ग देश जाने तक। इसलिए अपने आप को हम प्रभु के हाथों में हम समर्पण करें और इस घड़ी में अपने आप को हम प्रभु के हाथों में दें। इस वचन के द्वारा मैं आपसे केवल यही बताना चाहता हूं कि प्रभु निकोदेमुस से भी कहता है कि देखो निकोदेमुस, जब तक कोई व्यक्ति परमेश्वर के वचन में और परमेश्वर के जो आत्मा है उसमें नया जन्म नहीं पाता, वो स्वर्ग देश नहीं जा पाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे पतरस कहता है कि हमको स्वर्ग सिय्योन पहुंचाने के लिए, हमारा उद्धार को और भी आगे बढ़ाने के लिए एक चीज़ की आवश्यकता है, वो है परमेश्वर का जीवित वचन। और उसको हमें कैसे करना है? निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो। हमारे अंदर परमेश्वर के वचन का लालसा होना चाहिए। हमारे अंदर परमेश्वर के वचन के अनुसार चलने का एक दृढ़ संकल्प होना चाहिए, तब परमेश्वर हमें उस स्वर्ग सिय्योन तक पहुंचाएगा। मेरे प्रियो, आज इस घड़ी में हम अपने आप को प्रभु के हाथों में दे और एक ऐसा मसीह बने जो अपने पहले उद्धार के लिए उतना खुश नहीं, बल्कि अपने आखिरी उद्धार के लिए तैयारी ले। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपका पहला उद्धार में आपको खुशी नहीं मनाना चाहिए, ज़रूर आप खुशी मनाएं, लेकिन आपका वो उद्धार क्या, वो उद्धार क्या फ़ायदा देगा अगर आप उस आखिरी उद्धार तक नहीं पहुंच पाए। प्रभु के वचन के अनुसार जो दौड़ है, मसीही दौड़ है, इसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड के लिए कोई जगह नहीं है। प्रभु ने ऐसा नहीं कहा कि जो आप दौड़ोगे आप प्रथम आ जाओगे, आप द्वितीय आ जाओगे, आप तृतीय स्थान में आ जाओगे। प्रभु ने ऐसा नहीं कहा, लेकिन प्रभु ने ऐसा कहा कि जो कोई उस दौड़ को पूरा करेगा, तो मुझे और आपको इस दौड़ को पूरा करना है, इस विश्वास को कंप्लीट करना है। जो विश्वास हमने इस दुनिया में पाया है, उस विश्वास को लेते हुए हर दिन हमारे बुरे बुरे चाल चलन स्वभाव से हमें उद्धार पाना है। और इस उद्धार को पाते रहने के लिए सबसे बड़ा हथियार जो है हमको और आपको परमेश्वर ने दिया है, और वो है परमेश्वर का वचन। इसलिए इस वचन को पढ़े, अपने जीवन में उतारे, इस वचन के अनुसार चले और देखिए जब प्रभु तूरी फूकेगा ज़रूर हम सुनेंगे और हम जब आंखों को खोलेंगे परमेश्वर के सामने हम खड़े रहेंगे। हालेलुया। प्रभु इस वचन के द्वारा आपको आशीषित करे। आइए हम प्रार्थना करें और इस वचन के निमित्त अपने आप को हम समर्पण करें। प्यारे प्रभु, मैं आपको धन्यवाद करता हूँ। प्यारे प्रभु, मैं आपकी स्तुति, आपकी महिमा करता हूँ। प्रभु जी, अनुग्रह दीजिए प्रभु जी कि हम उद्धार में बढ़ते जाएं। इस उद्धार के यात्रा में हम बढ़ने के लिए प्रभु सहायता कीजिए। इस वचन सुनने वाले सारे लोगों के जीवन में आप अनुग्रह कीजिए प्रभु जी। नया शक्ति, नया बल, नया सामर्थ्य भर दीजिए और एक बार अपने आप को आपके हाथों में देते हुए प्रभु हालेलुया हमारे साथ तैयार हो जाए कि आपके पवित्र वचन के अनुसार हम चलेंगे, हम आपके पवित्र वचन के अनुसार हम करेंगे, क्योंकि यही वचन हमें उद्धार में आगे बढ़ा सकता है। प्रभु आशीष कीजिए, अनुग्रह कीजिए। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। सबको प्रेज़ the Lord.